C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की पाठ्य पुस्तक हमारे Aas Paas का ग्यारहवां पाठ, Phulwari, पृष्ठ चौरासी। uttarakhand में पहाड़ों के बीच में एक ऐसी ही जगह है जहाँ फूल ही फूल होते हैं। यह phoolon ki ghati कहलाती है। कहीं झाड़ियों में लगे लाल फूल नज़र आते हैं तो कहीं पत्थरों के बीच सफ़ेद फूल झांकते हुए मिलते हैं। पीले पीले फूलों के लंबे चौड़े कालीन जैसे मैदान भी हैं और कहीं-कहीं अचानक घास के बीच छोटे-छोटे तारों जैसे नीले फूल दिखाई देते हैं। यह सब सपने जैसा लगता है ना? हाँ, इस घाटी में भी इतने सारे फूल साल में कुछ ही हफ्तों के लिए खिलते हैं। आंख बंद करके कल्पना करो कि तुम भी ऐसी ही किसी जगह पर पहुंच गए हो। कैसा लगा? कौन कौन सा गाना गाने का दिल चाह रहा है? तुम उनमें से कुछ गाकर सुनाओ। क्या तुमने कहीं बहुत सारे फूल लगे देखे हैं? कहाँ? तुमने कितने रंगों के फूल देखे हैं? उनके रंगों के नाम लिखो। किस किस रंग के फूल देखे हैं? गिनते ही रह गए ना? पृष्ठ पिचासी। क्या तुम्हारे घर में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिन पर फूलों के डिज़ाइन बने हों, जैसे कपड़े, चादर, फूलदान आदि? यहाँ एक खाने में एक सुंदर सा डिज़ाइन बनाकर दिखाया गया है। यहाँ दिखाए गए डिज़ाइन को मधुबनी कहते हैं। यह चित्रकला बहुत पुरानी है। पता है इस चित्रकला का नाम मधुबनी क्यों पड़ा? बिहार में मधुबनी नाम का एक ज़िला है। त्योहारों और खुशी के मौक़ों पर वहाँ घर की दीवारों पर और आंगन में इस तरह के चित्र बनाए जाते हैं। यह चित्र पीसे हुए चावल के घोल में रंग मिलाकर बनाए जाते हैं। ये रंग भी ख़ास तरह के होते हैं। इन्हें बनाने के लिए नील, हल्दी, फूल, पेड़ों के रंग आदि को इस्तेमाल में लाया जाता है। चित्रों में इंसान, जानवर, पेड़, फूल, पंछी, मछलियाँ और अन्य कई जीव जंतु साथ में बनाए जाते हैं। अपने आप कोई डिज़ाइन बनाकर रंग भरो। अपने दोस्तों के बनाए डिज़ाइन को भी देखो। पृष्ठ छियासी। फूलों की दुनिया। यहाँ कुछ फूलों के चित्र दिए गए हैं। तुम फूलों में से जिनको पहचानते हो उन पर सही का निशान लगाओ। अगर पता हो तो उनके नाम चित्र के नीचे लिखो।
दिए गए फूलों में से और जिन फूलों को तुम जानते हो उनमें से दो फूलों के नाम बताओ जो पेड़ पर लगते हैं और जो झाड़ियों पर लगते हैं। पृष्ठ सतासी। दो दो फूलों के नाम बताओ जो बेल पर लगते हैं, जो पानी के पौधों पर उगते हैं, जो सिर्फ़ रात में खिलते हैं, जो दिन में खिलते हैं, रात में बंद हो जाते हैं, जिनको तुम आँख बंद करके भी खुशबू से पहचान सकते हो, जो किसी ख़ास महीने में ही लगते हैं, जो साल भर खिलते हैं। क्या ऐसे पेड़ पौधे भी हैं जिन पर कभी फूल नहीं आते? पता करके लिखो। यहाँ एक चित्र दिया गया है जिसमें एक तख्ती बनी है जिस पर लिखा है, फूल तोड़ना मना है। यह क्यों? क्या तुमने इस तरह की तख्ती कहीं लगी देखी है? क्या तख्ती लगे होने के बाद भी लोग फूल तोड़ लेते हैं? तुम्हें क्या लगता है वे ऐसा क्यों करते हैं? क्या उन्हें ऐसा करना चाहिए? अगर सब लोग ऐसा करने लगें तो क्या होगा? पृष्ठ अठासी। चलो पास से देखें। जो बच्चे फूल ला सकते हैं वे कक्षा में एक दो फूल लाएँ। ध्यान रहे कि पेड़ पौधों से गिरे हुए फूल ही इकट्ठे करने हैं, तोड़ने नहीं हैं। तीन चार बच्चों के समूह बनाओ और किसी एक फूल को ध्यान से देखो और लिखो, फूल किस रंग का है, इसकी खुशबू कैसी है, आकार कैसा है, घंटी जैसा, कटोरी जैसा, ब्रश जैसा या कुछ और। क्या ये फूल गुच्छे में हैं? इसकी पंखुड़ियाँ कितनी हैं? पंखुड़ियाँ आपस में जुड़ी हैं या अलग-अलग हैं? पंखुड़ियों के बाहर क्या तुम्हें हरी पत्ती जैसा कुछ नज़र आ रहा है? ये कितने हैं? पंखुड़ियों के अंदर बीच में क्या कुछ पतली सी चीज़ें दिखाई दे रही हैं? ये किस रंग की हैं? पृष्ठ नवासी। उनको छूने से क्या कुछ पाउडर जैसा हाथ में लग रहा है? खिलती kaliyan. तुमने kaliyan भी देखी होंगी। अगर स्कूल में या घर के Aas Paas कहीं फूल के पौधे हों तो उनकी kaliyan भी देखो। कली और फूल में क्या-क्या अंतर है?
किसी पौधे की कली एवं उसके फूल का चित्र अपनी कॉपी में बनाओ। क्या तुम बता सकते हो कि एक कली कितने दिनों में खिलकर फूल बनती होगी? चलो जानने की कोशिश करें। किसी एक पौधे पर लगी कली चुनो और उसे रोज देखो। उस पौधे का नाम भी लिखो। जब तुमने कली देखी तो तारीख क्या थी और वह कली जब फूल बनी तो तारीख क्या थी? कली को फूल बनने में कितने दिन लगे? अपने दोस्तों से पूछो, उन्होंने कौन-कौन से फूल देखे? उनकी kaliyan को फूल बनने में कितना समय लगा? तुम यह भी देख सकते हो कि वह फूल कितने दिनों में मुरझाया। पृष्ठ नब्बे। इतने सारे इस्तेमाल। खाए भी जाते हैं फूल। तुमने फूलों का कहाँ-कहाँ इस्तेमाल देखा है? क्या तुम जानते हो फूल खाए भी जाते हैं? बहुत से फूलों की सब्जी बनती है। उत्तर प्रदेश में रहने वाली फिरोज़ा और नीलिमा को कचनार के फूलों की सब्जी बहुत पसंद है। केरल की यामिनी अपनी अम्मा से केले के फूलों की सब्जी बनाने की फरमाइश करती है। महाराष्ट्र की ममता और उमर को सहजन के फूलों के पकौड़े बहुत पसंद हैं। क्या तुम्हारे घर में भी किसी फूल की सूखी सब्जी, सालन यानी तरीदार सब्जी या चटनी बनाई जाती है? पता करो कौन से फूलों की। दवाई में भी, बहुत सी दवाइयों में भी फूलों का इस्तेमाल होता है। किन्हीं दो फूलों के नाम पता करो जो दवाइयों में इस्तेमाल होते हैं। तुम्हारे यहाँ गुलाब जल कहाँ-कहाँ इस्तेमाल होता है? दवाई में, मिठाइयों में, लस्सी में या कहीं और? पता करो और कक्षा में एक दूसरे को बताओ। पृष्ठ इक्यानवे। खुशबू और रंग। बहुत से फूलों जैसे गुलदावरी, जीनिया से रंग भी बनाए जाते हैं। उन रंगों से कपड़े भी रंगे जाते हैं। तुम ऐसे और फूलों के नाम पता करो जिनसे रंग बनता है। क्या तुम ऐसा कोई रंग सोच सकते हो जिस रंग का कोई फूल ही ना होता हो? ऐसे कुछ फूलों के नाम लिखो जिनसे तुम्हें लगता है इत्र बनाया जाता होगा।
तुमने दादी माँ के कुछ नुस्खों के बारे में तो सुना होगा, जिनमें फूलों का इस्तेमाल होता है। यहाँ पर एक नुस्खा दिया गया है, जिसमें गुलाब जल का इस्तेमाल किया गया है। दादी माँ का नुस्खा। गुलाब जल और ग्लिसरीन बराबर मात्रा में मिलाकर शीशी में भर लो। इसमें कुछ बूंदें नींबू की डालो। इसके इस्तेमाल से सर्दी में त्वचा नहीं फटती। क्या तुमने कभी इत्र की शीशी खुलने पर उसकी खुशबू का मज़ा लिया है? क्या तुम जानते हो इत्र की एक छोटी सी शीशी भी बहुत सारे फूलों से बनती है? उत्तर प्रदेश का कन्नौज ज़िला इत्र के लिए मशहूर है। यहाँ पर पास के इलाकों से ट्रकों में भरकर फूल लाए जाते हैं। फिर उनसे इत्र, गुलाब जल और केवड़ा तैयार किया जाता है। कन्नौज में इस काम में हज़ारों लोग लगे हुए हैं। पृष्ठ बयानवे। और कहाँ कहाँ इस्तेमाल। क्या तुमने कभी फूलों पर कोई गीत पढ़ा या सुना है? उस गीत को गाओ। अच्छी मालन मेरे बनने का बनाला सेहरा, बागे जन्नत गई मालन मेरी फूलों के लिए। फूल ना मिलें तो कलियों का बना ला सेहरा। बताओ, क्या तुम बता सकते हो कि बताया गया गीत कब गाया जाता होगा? क्या तुम्हें या घर में किसी और को ऐसे गीत आते हैं? फूलों के बारे में गीत, कविता आदि इकट्ठी करो। उनको कागज़ पर लिखकर कक्षा में लगाओ। कुछ त्योहारों अथवा अवसरों पर क्या तुम्हारे घर के बड़े कोई ख़ास तरह के फूल इस्तेमाल करते हैं? पता करो और तालिका बनाओ। दो कॉलम बनाओ। एक तरफ़ लिखो त्योहार या अवसर और दूसरे कॉलम में लिखो ख़ास फूल का नाम जिसे इस्तेमाल किया जाता है। पृष्ठ तिरानवे। हाँ भाई, अगर इतने सारे इस्तेमाल होंगे तो बहुत सारे फूल भी तो चाहिए। बहुत जगह फूलों की खेती होती है। मीलों तक फैले हुए फूलों के खेत। सोचो कितने सुंदर लगते होंगे। कुछ और जानें। क्या तुमने कहीं पर किसी को फूल बेचते देखा है? यदि तुम्हारे Aas Paas कहीं कुछ लोग फूल बेचते हैं तो उनसे ये सवाल पूछो और लिखो। वे कौन-कौन से फूल बेचते हैं? उनमें से तीन फूलों के नाम पूछकर लिखो। वे ये फूल कहाँ से लाते हैं? लोग किस-किस काम के लिए फूल खरीदते हैं? वे फूल किस-किस तरह से बेचते हैं? उन पर निशान लगाओ।
और किस तरह से? क्या तुमने धार्मिक स्थलों पर फूलों की भेंट करते हुए देखा है? सूखने पर हम उनका क्या करते हैं? तुम उन्हें कैसे इस्तेमाल करोगे? कुछ फूलों का अलग-अलग तरह से इस्तेमाल होता है, जैसे गेंदा और गुलाब के फूल खुले और माला दोनों ही तरह से इस्तेमाल होते हैं। अलग-अलग रूपों में फूलों के दाम पता करो और लिखो। एक माला का दाम, एक गुलदस्ता का दाम, एक फूल का दाम। क्या इन फूल बेचने वालों ने गुलदस्ता या फूलों की चादर बनाना किसी से सीखा है? किससे? क्या वे चाहेंगे कि उनके परिवार के और लोग भी यह काम करें? क्यों? पृष्ठ पिचानवे। चलो यह करें। तुम पाँच या छह के समूह में बंटकर यह कर सकते हो। पेड़ पौधों से गिरे हुए फूलों को इकट्ठा करो और क्लास में लाओ। इन फूलों को पुराने अखबार के पन्नों के बीच में ठीक से फैलाकर रखो। हर परत में फूल इस तरह रखना कि एक दूसरे से चिपके नहीं। अब इस अखबार को किसी भारी चीज़ से दबाकर 10-15 दिन के लिए एक ही जगह रखा रहने दो। इसके बाद फूलों को ध्यान से निकालो और किसी पुरानी कॉपी या पुराने अखबार में चिपकाओ। इन फूलों को पन्नों पर अलग-अलग तरीके से चिपकाया जा सकता है। तुम इन सूखे हुए फूलों से सुंदर कार्ड भी बना सकते हो। Phulwari. अभी आप सुन रहे थे कक्षा चार की पाठ्यपुस्तक हमारे Aas Paas का ग्यारहवां पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.